लगदाक सीमा पर चीन के साथ जारी तनाव के बीच भारत ने कहा है कि दोनों देशों के बीच बातचीत का क्रम जारी है विदेश मंतरी S. जैशंकर के मताविक दोनों परुमार हथियार संपन्न देश सीमा पर तनाव कम करने के लिए वारता कर रहे हैं लगर देशोमार लार्वादान पून के मतावन से अल्विपस घ्कॉलिटए इस अजसेए अटर्वार प्रोमार के लिए झातरा है लार्यूट जुट्यू नचकार इस विचिजिए वह थिए प्राव प्रश तनावत फ्रश्वा रसना प्रूमार बात्वादा करें अट्यू उदर विदेश मंत्राले ने चीन को सपष्ट संदेश देते हुए कहा कि केंद्र साश्चित प्रदेश, जम्मु कश्मीर, लग्दाख और अनुणाचल प्रदेश भारत के अभिन अंग हैं और रहेंगे। चीन को भारत के आंतरिक मामलों पर टिपड़ी करने का कोई अधिकार नहीं है। चीन की टिपड़ी पर विदेश मंतराले ने कहा है कि सरकार आर्थिक विकास भारत की सुरक्षा और सामरिक आवश्रक्ताओं को पूरा करने के लिए सीमा वर्तिक शेत्रों के विकास पर विशेश ध्यान देती है। विदेश मंत्राले ने पाकिस्तान पर भी कड़ा निशाना साधा और कहा कि वो अब भी सीमा पार से आतंगवाद को बढ़ावा दे रहा है विदेश मंत्राले ने पाकिस्तानी प्रधानमंत्री के राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार के उस दावे का खंडन किया जिसमें कहा ग लेक्पाहिवाने विलाराइ लेक्साहिट तर्ण समय अपने पाकिस्तान्स एफिट अफुट अवर्टांति टो प्रिजूत प्रेज्मिस अवर्मट और मिल्द इस प्रिस में इसपूलिट इस और कशेंट पूलिज के पुलिए इंडियो इंड ओ सुनिदिध खीड्लिट सु कुल मिलाकर भारत ने अपने दोनों पडोसियों को साफ कर दिया है कि उन्हें भारत के आंतरिक मामलों में दखल देने का कोई अधिकार नहीं है साथ ही भारत ने पाक को एक बार फिर से साफ कर दिया है कि आतंगवाद और बाचीत साथ साथ नहीं चल सकते हैं और भारत का ये रुख अब भी कायम है डीडी न्यूज